गाजयबाद में एक बार फिर पुलिस और बदमाशों के बीच मुट भिड हुई पुलिस ने मुट भिड में एक नामी बदमाश वेंक टेश्वर को दबोच लिया पुलिस ने बदमाश को एक कार का शीशा तोड़ कर चोड़ी कर भागते वक्त गिरफतार किया हाला कि खुद को घिरा पाकर उसने पुलिस पर फाइरिंग शुरू कर दी जिसमें एक सिपाही भी घायल हो गया वहीं SP City आकाश तोमर ने बताया कि गिरफतार बदमाश गाड़ी में टपेबाजी की घटनाओं को अंजाम देता था वहीं वैशाली सेक्टर चार में इस्थित हाई राइस बिल्दिंग के बीचो बीच हुई मुट भिड में दागी गई गोलियों के आवाज से इलाके में दहशत फैल गई पुलिस ने घायल सिपाही और बदमाश को इलाज के लिए अस्पताल में भरती करवाया है पंजाब केसरी टीवी के लिए गाजियबाद से आकाशकर की रिपोर्ट शनी काम बनाएंगे या बिगाडेंगे गुरू किसका भागे समारेंगे कैसा रहेगा राहू का बूचा मंगल से किसे लगेगी ठोकर मैं बताऊंगा मेश से लेकर मीन राशी का हाल भविश्वानी लाइब में पंजाब केसरी टीवी पर रोज सुभ है आठ बज़े